जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल देसवाल अपने यूट्यूब चैनल खेती बाड़ी में आपका स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप सब भी अच्छे होंगे। मैं अपने चैनल के माध्यम से अच्छी और सच्ची जानकारी देने का प्रयास करूँगा। दोस्तों, गुलदार हमारे क्षेत्र बिजनौर में करीब 10 साल से है। हो सकता है कि किसी क्षेत्र में और भी पहले से हो, लेकिन हमले का जो मामला सामने आया है वो इस बार बहुत ज़्यादा देखा गया है। और हर साल जब भी गुलदार के हमले का मामला सामने आया है तो बरसात के दिनों में ही आया है। ऐसा क्या कारण है? हम अपनी वीडियो के माध्यम से आपको अपना अनुमान बताएँगे। जुलाई और अगस्त के महीनों में खेतों पर गुलदार का ज़्यादा जोर रहता है और खेतों पर गुलदार के देखे जाने की खबर भी इसी महीने में ज़्यादा मिलती है। इस बार किसान कुछ तो पहले से ही ज़्यादा बारिश की वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान में है। किसी किसी किसान की पूरी की पूरी फसल बह चुकी है। ऊपर से गुलदार किसान को इन दिनों खेत पर काम नहीं करने देता है। फसल पर कम ध्यान दिए जाने से उत्पादन पर भी फर्क पड़ता है। दोस्तों, इस समय गुलदार के साथ उसके शावकों को भी देखा गया है। ज़्यादातर तीन शावकों को देखा गया है। यही कारण है कि गुलदार इस समय शावकों की वजह से हमला करता है। अगर इन दो तीन महीनों में किसान चौकस रहे तो बाकी दिनों में ज़्यादा हमला सिर्फ आदमखोर गुलदार ही कर सकता है। सभी किसानों से निवेदन है कि पिछली वीडियो में कुछ ऐसे पॉइंट हमने बताए थे जिससे हम अपनी सुरक्षा कर सकते हैं। वीडियो को जाकर ज़रूर देखें। इस समय 500 गुलदार से भी ऊपर की संख्या बताई जा रही है। हर क्षेत्र में गुलदार है। सरकार द्वारा भी कुछ गुलदार पकड़े गए हैं, लेकिन इनकी तादाद उससे भी ज़्यादा हर साल बढ़ रही है। अपनी सुरक्षा किसान को खुद करनी पड़ेगी। कोई किसान की सहायता के लिए आगे नहीं आएगा। सब फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हैं पर कोई समाधान नहीं निकलेगा। इस पर ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है, वरना आने वाले दस सालों में खेती करना मुश्किल हो जाएगा। गीदड़ की तरह गुलदार होंगे खेतों में, जो हर दिन किसी न किसी को निवाला बनाएँगे। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।